जोहार, झारखंड मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना का फॉर्म 3 अगस्त 2024 से भरना शुरू हो गया है, जिसके अंतर्गत झारखंड के 21 साल से लेकर के 50 साल तक की महिलाओं के द्वारा फॉर्म को भरा जा रहा है और इसमें झारखंड सरकार के द्वारा इन महिलाओं को प्रत्येक महीने एक एक हजार रुपये यानी कि एक साल में बारह हजार रुपये दिए जाएंगे। और पहले दिन यानी कि 3 अगस्त को जो फॉर्म भरा गया, कितने महिलाओं ने फॉर्म को भरा, कितने का स्वीकृत हुआ और इन महिलाओं का पहला किस्त एक एक हजार बैंक अकाउंट में कब आएगा, इसको लेकर के आज के विभिन्न समाचार पत्रों में न्यूज भी प्रकाशित हुए हैं, जो आप लोग यहां पर स्क्रीन में देख सकते हैं, जिसमें पूरा डिटेल से दिया गया कि पहले दिन जो फॉर्म को भरा गया किस ढंग से भरा गया है और फॉर्म को भरते समय कौन-कौन सी परेशानियां आई है। तो मैं आज इस वीडियो के माध्यम से इस न्यूज में जो भी छपा है महत्वपूर्ण चीज उसको आप लोगों तक पहुंचाने का कोशिश करूंगा। और साथ ही साथ आप लोगों का बार बार कमेंट आ रहा है कि सर हम लोगों का जो नाम है राशन कार्ड में नहीं है तो हम लोग भर सकते हैं कि नहीं, हम लोग का नाम जो मायके के राशन कार्ड में तो हम लोग भर सकते हैं कि नहीं। और साथ ही साथ बहुत सारे लोगों का कहना है कि हम लोगों का वोटर कार्ड नहीं बना हुआ है तो हम लोग भर सकते हैं कि नहीं। तो इस तरह के बहुत सारे प्रश्न आपके मन में हैं, जिसका जवाब मैं आज इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को देने का कोशिश करूंगा। इसीलिए आप लोग हमारे साथ इस वीडियो में शुरू से लेकर के अंत तक बने रहिएगा। और साथ ही साथ अगर आप लोग इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके इसके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके रख सकते हैं, ताकि ठीक इसी तरह से मैं आप लोगों को हमेशा के लिए हेल्प कर सकूं। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले जो आज के न्यूज़पेपर में आपके फॉर्म को भरने को लेकर के यह जो छपा है इसे हम लोग संक्षेप में देखें तो आप लोग सबसे ऊपर में देख सकते हैं लिखा हुआ है कि पहले दिन शाम चार बजे तक आए योजना के लिए दो हजार पांच सौ बेरासी आवेदन और 21 अगस्त को पहली किस्त का होगा भुगतान। और नीचे मोटे अक्षरों में लिखा हुआ है कि मैया सम्मान योजना के पहले चरण में तेरह तक करें आवेदन, यानी कि आप लोगों का जो फॉर्म भरा जा रहा है तो ये तीन से लेकर के दस अगस्त तक भरा जाएगा ऐसा कहा गया है। लेकिन इस न्यूज़पेपर में कह रहा है कि आप लोग इसको जो है तेरह अगस्त तक भर सकते हैं और जो जो लोग तेरह अगस्त तक भरेंगे तो इन लोगों का जो पहला किस्त है एक हजार रुपये वो आपका जो है इक्कीस अगस्त को आपके बैंक खाते में आ जाएगा। इसके बाद हम लोग आगे बढ़े तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं लिखा हुआ है रांची हिंदुस्तान ब्यूरो, यानी कि यह जो न्यूज है आज के हिंदुस्तान समाचार पत्र में प्रकाशित हुआ है, जिसमें लिखा हुआ है कि झारखंड मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना का लाभ लेने के लिए शनिवार से योग्य लाभुकों द्वारा आवेदन लेने की प्रक्रिया शुरू हो गई। आप लोगों का जो फॉर्म है तीन अगस्त से भरना शुरू हो गया है और आगे इसमें लिखा हुआ है कि अगस्त माह के किस्त का भुगतान 21 तारीख को होगा। आप लोग जितने भी लोग तेरह तारीख तक भरेंगे फॉर्म को तो आप लोगों का जो पहला एक हजार रुपये है वो इक्कीस अगस्त तक आपके बैंक खाते में आ जाएगा। इसके बाद आगे इसमें लिखा हुआ है कि इसके लिए तेरह अगस्त तक के आवेदन पर विचार होगा, यानी कि तेरह अगस्त तक जो जो भरेंगे तो उन्हीं लोगों को जो है इक्कीस अगस्त तक पैसा आएगा। इसके बाद हम लोग आगे बढ़े तो देखिए लिखा हुआ है कि खराब मौसम और कई तकनीकी खराबी के बावजूद पहले दिन शाम चार बजे तक दो हजार पांच आवेदन आए। पूरे झारखंड के चौबीसों जिलों में जो फॉर्म को भरा गया, जो ऑनलाइन किया गया, कुल मिलाकर के दो फॉर्म को भरा गया। इसका आगे इसमें जो लिखा हुआ है कि इसमें 2580 आवेदन पेंडिंग थे और वहीं पर दो को स्वीकृत किया गया, यानी कि दो महिलाओं का जो फॉर्म है वो पास हो गया और उन लोगों का पैसा मिलना शुरू हो गया होगा। उन लोगों का किसी तरह से फॉर्म में कोई भी गलती नहीं था। इसके बाद हम लोग आगे बढ़े तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं लिखा हुआ है कि स्वीकृत आवेदन लातेहार और पलामू के लाभुकों के हैं। पहला जो स्वीकृत हुआ दो ठो, वो कहाँ कहाँ की महिलाएं हैं, तो वो दोनों जो है आपका पलामू और साथ ही साथ लातेहार की हैं। और आगे इसमें लिखा हुआ है कि महिला बाल विकास एवं सामाजिक सुरक्षा विभाग के सचिव मनोज कुमार ने आई आईपीआरडी स्थित सभागार भवन में प्रेस वार्ता कर इसकी जानकारी दी। आप लोग यहां पर देख सकते हैं प्रेस वालों यानी कि न्यूज वालों के साथ बैठ करके उन्होंने बताया है कि ये जो फॉर्म भरा गया पहले दिन किस तरह से भरा गया, कितने लोगों ने भरा और कितने का पास हुआ और इन लोगों का किस दिन पैसा आएगा। इसके बाद आगे इसमें जो दिया गया है कि शनिवार से जगह जगह कैंप लगाकर आवेदन लेने का काम शुरू हुआ है। आप लोग जानते हैं कि ये जो है फॉर्म जो लिया जा रहा है कैंप लगा करके, आप लोग पता कर लीजिएगा कि आप लोगों के घर के अगल बगल कहां पर लगा हुआ है या फिर आप लोगों को पता चल ही गया होगा। इसके बाद आगे हम लोग बढ़े तो लिखा हुआ है कि 10 अगस्त तक लगेगा, ये जो कैंप है 10 अगस्त तक लगेगा, लेकिन उसके बाद भी फॉर्म लिए जाएंगे 13 अगस्त या फिर उससे पहले भी। इसके बाद आगे इसमें लिखा हुआ है कि रविवार को भी कैंप लगेगा। आज रविवार है और आज आपका कैंप लगा हुआ है, तो जो जो फॉर्म नहीं भरे हैं तो आज भी जाकर के फॉर्म को भर सकते हैं। इसके बाद आगे इसमें लिखा हुआ है कि 10 के बाद भी विभाग द्वारा कैंप जारी रहेगा, यानी कि 10 के बाद 10 अगस्त जो है उसके बाद भी 11, 12, 13, 14 आपका जो कैंप है वो लगता रहेगा और आप लोग फॉर्म को भरते रहिएगा लगातार, अभी बंद होने वाला नहीं है। इसके बाद आगे इसमें लिखा हुआ है कि वहीं आगामी 21 अगस्त से पोर्टल के माध्यम से आवेदन जमा किए जाएंगे, यानी कि 21 अगस्त से आप लोग इसको ऑनलाइन भर सकते हैं। अभी जो ऑफलाइन भरा जा रहा है, यानी कि ये जो आवेदन पत्र है उसको भर करके या फिर उसको जेरोक्स करके भर करके आप लोग जमा कर रहे हैं, तो ये जो है अभी ऑफलाइन जमा हो रहा है कागज में भर करके, लेकिन 21 अगस्त यह जो ऑनलाइन होगा, यानी कि कंप्यूटर, लैपटॉप और डेस्कटॉप से आप लोग आप लोग जो है घर बैठे या फिर जो चलाता होगा या फिर साइबर कैफे उसके माध्यम से इस आवेदन को जो भर सकते हैं। इसके बाद आगे इसमें लिखा हुआ है कि सरकार आपके द्वार कार्यक्रम में भी योग्य लाभुकों से आवेदन लिए जाएंगे। झारखंड सरकार के द्वारा समय समय पर सरकार आपके द्वार कार्यक्रम का आयोजन किया जाता है, जैसा कि आप लोगों को पता है, तो उसमें भी इस फॉर्म को लिया जाएगा। इसके बाद आगे हम लोग बढ़े तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं लिखा हुआ है कि portal war room helpline number जारी, यानी कि ये जो बहुत बड़ी योजना है जिसके अंतर्गत झारखंड के लगभग लगभग 48 से 50 लाख महिलाओं को एक एक हजार रुपये दिए जाएंगे। तो इसके लिए जो है सरकार ने पोर्टल, वार रूम और हेल्पलाइन नंबर जारी किया है और इसमें आप लोगों को किसी तरह का कोई भी दिक्कत होगा तो आप लोग इस नंबर पर फोन भी कर सकते हैं। जो आप लोग फोन नंबर देख रहे हैं one eight zero zero eight nine zero zero two one five, तो इसमें जो है आप लोग इस योजना से संबंधित जानकारी ले सकते हैं या फिर इससे संबंधित कोई भी शिकायत हो तो आप लोग फोन कर सकते हैं। अभी जो शिकायत आ रहा है कि बहुत सारी सेविका या सहायिका के द्वारा सौ सौ रुपये, तीन सौ रुपये लिए जा रहे हैं, तो ऐसा अगर हो रहा है ये बिल्कुल गलत है, क्योंकि यह जो फॉर्म है निःशुल्क है, तो कोई भी महिला से इस तरह से लिए जा रहे हैं तो आप लोग इस नंबर पर फोन कर सकते हैं और शिकायत दर्ज कर सकते हैं कि हमारी सेविका के द्वारा इस तरह से किया जा रहा है। इसके बाद हम लोग आगे बढ़े तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं लिखा हुआ है कि तकनीकी अड़चनों को किया गया दूर, यानी कि पहले दिन बहुत सारी समस्याओं का सामना करना पड़ा। साइबर जो है ठप हो गया था, यानी कि इसका जो वेबसाइट है क्रैश हो गया था, इतना इसमें आवेदन ही जा रहा था लाखों की संख्या में, तो ये जो क्रैश हो गया था तो उसको दूर कर दिया गया समस्या को। और साथ ही साथ आप लोगों के मन में बहुत सारे प्रश्न थे तो उसको भी क्लियर किया गया है। तो इसमें जो दिया हुआ है कि सचिव ने कहा मौसम की खराबी के कारण पहले दिन आवेदन अपलोड करने में नेटवर्क स्लो होने की वजह से कुछ तकनीकी अड़चने आई थी जिन्हें दूर कर लिया गया है। मौसम खराब था, बारिश बहुत तेज हुई थी, आप लोगों को पता है, नदी नाला भरा हुआ है, तालाब टूट रहे हैं, साथ ही साथ बहुत सारे पुल भी बह रहे हैं, तो ऐसे स्थिति में जो नेटवर्क है वो भी स्लो हो गया था, जिसके कारण इस फॉर्म को भरने में परेशानी हुई थी। आगे इसमें लिखा हुआ है कि अगले माह से 15 तारीख तक राशि का भुगतान किया जाएगा, यानी कि प्रत्येक महीने 15 तारीख से पहले आप लोगों का ये पैसा आएगा, लेकिन इस महीने महीना जो अभी फॉर्म भर रहे हैं तो आप लोगों का 21 तारीख तक आएगा, ठीक है। इसके बाद आगे इसमें लिखा हुआ है कि योजना का लाभ लेने के लिए कई अर्हता तय की गई है, यानी कि इसमें कौन कौन लोग फॉर्म को भर सकते हैं तो उसके बारे में यहाँ पर दिया गया है। अर्हता है इसमें जो इसके अंतर्गत आएंगे तो वही महिलाएं इस फॉर्म को भर रही या फिर भर सकती है। तो इसमें जो सबसे पहले आप लोगों का दिया गया है कि इसमें जो होना चाहिए, क्या क्या होना चाहिए, तो यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है कि इन्हें मिलेगा लाभ, किन्हें मिलेगा, तो इसमें लिखा हुआ है कि योजना का लाभ 21 वर्ष से 50 वर्ष की महिलाओं को दिया जाएगा और प्रत्येक महिला को साल भर में कुल 12,000 प्रति माह एक एक हजार रुपये दिए जाएंगे, ये तो हम लोग जान ही रहे हैं। आगे इसमें लिखा हुआ है कि मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना का लाभ वैसी महिलाओं को मिलेगा जो अन्य किसी पेंशन योजना का लाभ नहीं ले रही है, यानी कि किसी तरह का विकलांग का या फिर वृद्धा पेंशन है वो सारा चीज नहीं ले रहे हैं, या फिर आंगनबाड़ी की सेविका सहायिका इत्यादि नहीं है, जल सहिया नहीं है, या फिर वार्ड मेंबर या मुखिया सरपंच वगैरह नहीं है, तो आप लोग इसका लाभ ले सकते हैं।
इसके बाद आगे इसमें लिखा हुआ है कि योजना का लाभ लेने के लिए Aadhaar card, ration card, EPIC card, Aadhaar link bank खाता और झारखंड का निवासी होना जरूरी है। आप लोगों को क्या क्या देना है, तो सबसे पहले आप लोगों को जो देना है आधार कार्ड का फोटोकॉपी, राशन कार्ड का फोटोकॉपी, वोटर आईडी कार्ड का फोटोकॉपी और इसके बाद जो आधार कार्ड से जुड़ा हुआ आपका बैंक खाता है उसका फोटोकॉपी और साथ ही साथ आप लोगों का जो झारखंड का निवासी होना जरूरी है। बहुत सारी लड़कियों का कॉमेंट है कि हम लोग जो है बिहार का है और ससुराल है झारखंड, तो हम लोगों का नाम वहां का है, तो हम लोग भर सकते हैं कि नहीं, तो आप लोग इसको नहीं भर सकते हैं। यानी कि झारखंड के राशन कार्ड में आपका नाम होना चाहिए, झारखंड का आपका आधार कार्ड में नाम होना चाहिए और साथ ही साथ झारखंड का जो आपका वोटर आईडी कार्ड है उसमें नाम होना चाहिए। तो ये सारा चीज अगर आपके पास है तो आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद इसमें दिया गया कि आवेदन फॉर्म की फोटोकॉपी द्वारा लाभुक आवेदन कर सकते हैं। अभी जो समस्या आ रही है कि झारखंड के जि, जितने चौबीसों जिले हैं तो वहां पर कुल मिलाकर के अड़तीस हजार के आसपास सेविका या फिर सहायिका हैं और उसको सरकार के द्वारा जो फॉर्म दिया गया है कम मात्रा में दिया गया है, तो अभी कंट्रोल करना मुश्किल हो रहा है। तो ऐसे स्थिति में सरकार ने बोला है कि फॉर्म को आप लोग जेरोक्स करके उसमें भर करके जमा कर सकते हैं। कोई जरूरी नहीं कि कलर आपका जो है फॉर्म होना चाहिए, जो हरा रंग का जो फॉर्म निकला है तो वही होना चाहिए। आप लोग ब्लैक एंड व्हाइट में भी जो है भर करके जमा कर सकते हैं, टेंशन फ्री होकर के। ये आदेश निकल चुका है सरकार के द्वारा। इसके बाद हम लोग आगे बढ़े तो इसमें जो अगला पॉइंट आप लोगों का दिया गया है तो आप लोग देख सकते हैं लिखा हुआ है कि लातेहार या किसी भी जिले के राशन कार्ड में किसी महिला का नाम दर्ज है, लेकिन शादी के बाद वह रांची या अन्य किसी भी जिला चली गई है तो उसे भी योजना का लाभ मिलेगा। यानी कि बहुत सारी लड़कियां हैं, जैसे कि मान लीजिए कोई गिरिडीह की है और उसका शादी हो गया देवघर में और वो देवघर चली गई और उसका नाम जो गिरिडीह के राशन कार्ड में ही रह गया और देवघर के राशन कार्ड में उसका नाम नहीं है, तो ऐसे में क्या होगा, तो वो महिला जो है फॉर्म को भर सकती है। फॉर्म को भरते समय अपने मायके का जो राशन कार्ड है उसका जेरोक्स उसमें लगाना होगा। तो ये स्पष्ट है कि आप लोग झारखंड के जिस किसी भी जिले से हैं तो आप लोग फॉर्म को भर सकते हैं, आपका मायके कहीं भी रहे उससे कोई मतलब नहीं है, झारखंड के अंदर होना चाहिए, ठीक है। इसके बाद अगला जो दिया गया कि सभी जिलों के उपायुक्तों को निर्देश दिया गया है कि जहां बिजली की समस्या है तो वहां पर इसको दूर किया जाए। हम लोग जो देख रहे हैं बारिश के दौरान बिजली जो है धोखा दे रहा है, तो अभी प्रत्येक जो शिविर लगा है वहां पर चार पांच कंप्यूटर लगे हुए हैं जहां पर उसको एंट्री किया जा रहा है आप लोगों के डाटा को, तो वहां पर किसी तरह का कोई भी दिक्कत नहीं हो, तो इसके लिए झारखंड सरकार के द्वारा व्यवस्था करने के लिए कहा गया है। तो इस तरह से हम लोगों ने आज इस वीडियो में देखा कि आप लोगों का जो पहले दिन यानी कि 3 अगस्त 2024 को जो फॉर्म को भरा गया है तो किस ढंग से भरा गया और कितने महिलाओं का इसमें फॉर्म आया और कितने का स्वीकृत हुआ और इन महिलाओं को किस तिथि को यह पैसा मिलेगा। तो ये स्पष्ट हो गया कि आप लोग जितने भी 13 अगस्त तक फॉर्म को भरिएगा तो आप लोगों का जो पैसा है वो 21 अगस्त को आ जाएगा, है ना। और इसके बाद भी यह शिविर जारी रहेगा और आप लोग उस दौरान भी भर सकते हैं। और साथ ही साथ मुख्यमंत्री का जो दौरा रहता है, यानी कि सरकार आपका द्वार कार्यक्रम, तो उसके दौरान भी आप लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो इस तरह से आज आप लोगों के लिए महत्वपूर्ण वीडियो था और ठीक इसी तरह से आप लोगों को मैं हेल्प कर सकूं तो इसके लिए आप लोग इस यूट्यूब चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब करके इसके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके रख सकते हैं। और साथ ही साथ इस वीडियो को अपने रिश्तेदारों को भी शेयर कीजिए ताकि उसको इन सारे चीजों की जानकारी हो जाए और वो भी इस फॉर्म को भर सकें। तो फिर से मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, thank you, जोहार jharkhand.